हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? Sahil Express में स्वागत है। Pipe and Cistern का पार्ट टू हम कवर अप कर रहे हैं। आइएगा स्टार्ट करते हैं चीजों को बिना किसी देरी के, जहां पर आप सभी लोगों के लिए Sahil Express चल रहा है। आज इसका रिवीजन होगा। math by sahil sir, ये दोनों टेलीग्राम चैनल है जहां पर आपको पीडीएफ मिल जाती है प्रॉपर तरीके से। सफलता का शॉर्टकट नहीं है, पढ़ो अच्छा पढ़ो, अदरवाइज टाइम पास करने का कोई मतलब नहीं है आपका, ठीक है। अच्छा पढ़ो, क्वालिटी पढ़ो। क्वालिटी कहाँ मिलेगी आपको? यहीं मिलेगी। हमारे बैचेस से जुड़ो बेटा, मैं आपको रियल बता रहा हूँ ये बात। क्वालिटी आपको मिलेगी, हंड्रेड परसेंट मिलेगी। रेलवे रिकॉर्ड ब्रेकिंग बैच, आप कोई भी एग्जाम फोड़ना चाहते हो, ग्रुप डी फोड़ना चाहते हो, एनटीपीसी फोड़ना चाहते हो, फोड़ो, आरआरबी बैच में जुड़ो और तैयारी अभी से शुरू करो। मैथ फाउंडेशन बैच जो फोड़ना चाहते हो, आपका सिक्स डबल नाइन का ये मिलेगा, तैयारी शुरू करो। तैयारी आपको करनी है। Quick tricks by sahil sir application पर जाइए, तैयारी शुरू करिए जो बच्चे अभी तक नहीं कर रहे हैं। आप लोगों के लिए Harish express, Akash express, Sahil express चल रहा है एप्लीकेशन यूट्यूब यूट्यूब चैनल पर टॉपिक वाइज प्रिपरेशन और एक डेली प्रैक्टिस प्रोग्राम दोपहर में तीन बजे, छह बजे और दस बजे रात को कैच द साइंस चलता है। तो आपके सामने सारी की सारी स्थिति है। थ्री पी एम आप लोगों के लिए कैच द मैथ नए पैटर्न के क्वेश्चंस चलते हैं। आइए अब यहाँ से ही क्वेश्चन करना शुरू करते हैं आज के, और उम्मीद करूंगा कि आप सारे बनाएंगे, आप सारे क्वेश्चन बना पाएंगे आप। और भी क्वेश्चंस हैं, आइए। पाइप ए क्या कर रही है, पाइप बी क्या कर रही है, चलिए देखते हैं। पाइप ए किसी खाली हौद को चौदह घंटे में भर सकती है। पाइप बी पाइप बी के साथ में मिलकर, यानी कि ए और बी साथ में मिलकर बारह घंटे में, तो ये हो गया एट्टी फोर, चौदह छह की चौरासी, बारह सत्ते चौरासी, ठीक है भाई, चलिए ठीक है। अब इसलिए पाइप बी अकेले खाली हौद को भरने में कितना समय लेगी? देखो अल्टीमेटली भर ही रहा है, तो इसकी जो एफिशिएंसी है वो छः है, इसकी एफिशिएंसी है वो एक है भरने की भी, तो एट्टी फोर ले लेगी। कितने घंटे? एट्टी फोर आवर्स में भर देगी, एट्टी फोर आवर्स में वो टंकी को पूरा भर देगी। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, चलिए बनाकर दिखाइए क्या आंसर आता है।
एक टंकी को नल, नलों ए और बी द्वारा, नलों ए और बी द्वारा छः घंटे तीन घंटे में भरा जा सकता है। सी भरी हुई टंकी को पाँच घंटे में खाली करता है, यानी कि एक आउटलेट पाइप है ये। हाँ, तो टोटल आपने देखा सर अट्ठारह पंजे नब्बे, तो छः, छः से करा पंद्रह बार, तीन से करा तीस बार और पाँच से करा कितनी बार, अठारह बार, जो कि माइनस में है। ठीक है, अब तीनों नलों को अगर एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी को भरने में कितना समय आपको लगने वाला है। तो बेटा देखो यहाँ पर अगर हम देखते हैं पैंतालीस में से अठारह चले गए तो कितना निकल कर आ जाएगा, पैंतालीस में से अगर अठारह चले गए तो ये नौ दूनी अठारह और नौ पौने पैंतालीस तो सत्ताईस आ जाएगा। तो सत्ताईस की एफिशिएंसी आ रही है टोटल, टंकी तो भरेगी भरेगी, और नब्बे यूनिट की टंकी की कैपेसिटी है और सत्ताईस की एफिशिएंसी से आप भर रहे हो तो आंसर आ गया सर दस बटे तीन घंटे, यानी कि तीन सही एक बटे तीन घंटों में आपका ये काम हो जाएगा। ठीक है, एलसीएम आप तीस भी मान सकते थे। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा कि तीन नल हैं सर ए बी सी, किसी टंकी को इतने इतनी देर में भरते हैं, या तीनों नलों को खोल दिया जाए तो टंकी कितने समय में भरेगी, खटाक से करके बताइए। पूरी प्रैक्टिस, पूरा रिवीजन आपका यहाँ होने वाला है, आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए। और ALP वाले जितने भी छात्र हैं, आप सभी छात्रों के लिए alp math special ALP booster भी आपके लिए आ रहा है, लॉन्च करूंगा, प्राइस भी बताऊंगा और किन बच्चों के लिए वो फ्री है वो भी बताऊंगा। आरआरबी वालों के लिए फ्री है वैसे वो, ठीक है। चलिए अब इन इस क्वेश्चन को करिए। चलिए तीन नल हैं सर ए बी सी, किसी टंकी को भरते हैं सर कितने, चार, छः और बारह घंटे में भरते हैं। टोटल हमने क्या बोल दिया, ये बारह बोल दिया, तो चार तिया बारह, छः दूनी बारह, बारह एकम बारह, तीनों चीज दिख ली आपने। चलो टंकी तो तीनों भरी रहे हैं, तो तीनों मिलकर छः की एफिशिएंसी से दो घंटे में टंकी भर जाती है। दो घंटे का आपका समय लग जाता है टंकी को भरने में। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर दिया है, ये लीजिए करके बता दीजिए।
एक पंप किसी पानी, किसी टंकी को पानी से दो घंटे में भरता है। एक पंप किसी टंकी को पानी से दो घंटे में भरता है। एक पंप किसी टंकी को पानी से दो घंटे में भरता है और टंकी में पानी चूने के से चूने से इसको भरने में इतने घंटे लगते हैं। तो यानी कि एक होल की वजह से कितना टाइम लग रहा है? तीन दूनी छः और एक सात बटे तीन। तो टोटल हमने देखा कि चौदह है, इसकी एफिशिएंसी सात आ रही है, इसकी एफिशिएंसी कितनी आ रही है? माइन छः आ रही है मतलब, है ना। टंकी तो फिर भी भरती है, ठीक है। अब हम यहाँ लॉजिक देखने की तलाश में आते हैं कि सर यहाँ अगर सात है तो जो होल है वो एक की दर से निकाल रहा होगा पानी, तो पानी भरी हुई टंकी पानी के रिसने की वजह से कितनी देर में खाली हो जाएगी? तो चौदह यूनिट टंकी है और रिसने की जो दर है वो एक यूनिट पर आवर है, यानी कि चौदह घंटे में वो पूरी टंकी खाली हो जाएगी। ये आपका डी आंसर हो जाएगा, चौदह घंटे में वो पूरी टंकी आपकी खाली हो जाने वाली है। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों। हाँ, अब थोड़े थोड़े टिपिकल, थोड़े थोड़े टिपिकल बनते जाएंगे क्वेश्चन। ये देखो तीन घंटे पैंतालीस मिनट है, अब इसे ढंग से लिखना पड़ेगा आपको। चलो एक बार ट्राई करो। सर किसी टैंक को है ना दो पाइप ए और बी अलग अलग तीन घंटे में, ए और बी है अलग अलग, एक तो तीन घंटे में और एक तीन घंटे पैंतालीस मिनट। तीन घंटे पैंतालीस मिनट को मैं साइड में ले जाता हूँ, पैंतालीस बटे साठ लिख देता हूँ, घंटे में बदल देता हूँ। तो तीन पंद्रह तिया पैंतालीस और पंद्रह चौके साठ, तो चार तिया बारह और तीन पंद्रह बटे चार। तो कितने घंटे में? पंद्रह बटे चार घंटे में, तीन घंटे में और पंद्रह बटे चार घंटे में। चलिए अब आते हैं सर, सी पूरे टैंक को खाली भी करता है एक घंटे में, तो सी पूरे टैंक को खाली करता है एक घंटे में। हमने क्या ले लिया, एक एलसीएम ले लिया जो तीन से पंद्रह से और एक से चला जाए, तो मैंने कहा पंद्रह ले लो। तो यहाँ हमने देखा सर तीन पंजे पंद्रह, यहाँ हमने देखा सर चार आ गया क्योंकि पंद्रह बटे चार का भाग देंगे तो, और यहाँ से आ जाएगा माइनस का पंद्रह क्योंकि खाली करने वाला टैंक है। ये माइनस का पंद्रह क्यों आया? क्योंकि एक घंटे में खाली करता है, तो खाली करने वाला है ना, इसलिए माइनस आया। अब जिस समय टैंक के पानी ठीक आधा भरा था, ये वही लॉजिक है जहां पर कल हम फंस गए थे, आधा भरा था यानी कि टैंक भी आपका आधा ही भरा था, ठीक है। तीनों पाइपों को खोल दिया जाता है। अब तीनों पाइपों को खोलने के पश्चात में आप देखो कि टंकी तो सर भरेगी नहीं, टंकी तो खाली हो रही है माइनस के छह से, यानी कि जो आपका पंद्रह बटे दो भर रहा है वही खाली होना शुरू हो जाएगा, छह का भाग दे दो। तो हमने देखा सर पंद्रह बटे बारह, तो तीन पंजे पंद्रह और तीन चौके बारह, एक घंटे और एक बटे चार यानी कि पंद्रह मिनट। एक घंटे पंद्रह मिनट आपका आंसर आने वाला है कि टंकी खाली ही होगी। और हमेशा याद रखना कि टंकी उतनी ही खाली होती है जितनी भरी हुई है, जितनी भरी है, क्योंकि यहाँ पर जो ओवरऑल एफिशिएंसी निकल कर आ रही है वो नेगेटिव आ रही है। नेगेटिव आने का लॉजिक ही यही है कि टंकी खाली होगी और टंकी उतनी ही खाली होगी जितनी की वो भरी हुई है। समझे बात को आप? लॉजिक क्लियर हुआ दोस्तों आपका? चलिए अच्छी बात है भाई, लॉजिक क्लियर होना बहुत आवश्यक है। आइएगा स्टार्ट करते हैं अगला प्रश्न करना जो कि आप बनाएंगे। दो पाइप एक टंकी को पंद्रह और बारह घंटे में, दो पाइप हैं, एक पाइप है दूसरा पाइप है, एक पाइप पंद्रह घंटे में, दूसरा पाइप बारह घंटे में, जबकि तीसरा पाइप क्या करता है बीस घंटे में खाली करता है। बेटा खाली करने का मतलब समझ जाइए, ये साठ आ गया, पंद्रह चौके साठ, बीस बारह पंजे साठ और बीस दिया माइनस में तीन, ठीक है। तो तीनों पाइपों को साथ में खोलने का मतलब है नौ में से तीन गया तो छः यूनिट से, और साठ बटे छः करेंगे तो दस घंटे में, दस घंटे में, दस घंटे में। आप बना पा रहे हो? आप बताइए, आप बना पा रहे हो? हाँ या ना में जवाब दीजिए। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, ये देखिए, करिए। अभी तो पिक्चर शुरू हुई है, ये तो कल वाली पिक्चर थी जो थे क्वेश्चन जो आप बना भी रहे हो, बना के भी लाए होंगे पहले से। अभी आपको मजा तब आएगा जब आप नए क्वेश्चंस भी बनाने सोचेंगे। एक टंकी को नौ घंटे में भरा जा सकता है, लेकिन एक रिसाव के कारण एक घंटा अधिक समय लगता है। तो एक टंकी को हमने क्या किया, नौ घंटे में भरा जा सकता है। अब एक रिसाव है, होल है, उसकी वजह से उसको ज़्यादा लग गया एक घंटे, दस घंटे लग गए। तो टोटल टंकी की जो क्षमता हो गई वो नब्बे हो गई। ये दस है तो ये नौ है। अब आप देखिए ये दस यूनिट है तो ये होगा माइनस का एक।
तो आप ये देखिए कि रिसाव की वजह से क्या हो रहा है, नब्बे घंटे में खाली हो जाएगा, रिसाव की वजह से नब्बे घंटे में वो खाली हो जाएगा। चलिए पर यहाँ तक तो आपके जो होमवर्क में थे आपने बना लिए होंगे। अब स्टार्ट करते हैं कुछ और नए टाइप के क्वेश्चंस जो pipe and cistern के आपके पेपर पूछता है। लिमिटेड क्वेश्चन आते हैं लेकिन इस तरह के आते हैं, आपको पता लगना चाहिए। चलिए अब पहला क्वेश्चन मतलब इक्यानवे क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, ये लीजिए करके बताइए आप। पाइप ए, बी और सी एक खाली टंकी से जुड़े हुए हैं। पहले दो पाइप चार घंटे और दस घंटे एक टंकी भर सकते हैं और भरी हुई टंकी को खाली करने में छह घंटे लगते हैं। तो टोटल हमने मान लिया कितना, ये हो गया सर जी साठ। चार का भाग देंगे पंद्रह बार, दस का भाग देंगे छह बार और छह का भाग देंगे माइनस का दस बार। यहाँ तक की कहानी आपको समझ में आ गई होगी। यदि सभी तीनों पाइप टंकी का तीन बटे पांच भाग भरा होने पर, सुन रहे हो बात को, यदि सभी तीन पाइप टंकी का तीन बटे पांच भाग भरा होने पर एक साथ खोले जाते हैं तो टंकी को भरने के लिए कितने घंटे लगेंगे? एक साथ खोल दिए, तीन बटे पांच भाग तो पहले से ही भरा हुआ है, तो साठ का हमें केवल अभी दो बटे पांच भाग भरना है, यानी कि चौबीस यूनिट टंकी भरनी है। भरने के लिए काम करने वाला जो कितना, इक्कीस में से दस के ग्यारह, तो केवल चौबीस बटे ग्यारह, इतना टाइम लगेगा। हाँ, क्योंकि यहां पर टंकी भर रही है, खाली नहीं हो रही है, तो खाली होती है ना तब उतना ही खाली होता है जितना भरा हुआ है, तीन बटे पांच। अब तीन बटे पांच तो भर गया, छोड़ो उसको, इतना भरना बाकी है, इससे भरा जाएगा, इतना टाइम लग जाएगा। अब जो छत्तीस बटे ग्यारह दे रहे हैं ना, आ, उनका नाम है आंख के अंधे और नाम नयनसुख है उनका, नयनसुख नाम है, बताओ हैं। चलिए अगला प्रश्न देखिए बेटा, गलती हो गई ना एक ही क्वेश्चन में, ये लीजिए अगला प्रश्न करिए।
एक साथ कार्य करते हुए पाइप ए और बी एक खाली टंकी को 10 घंटे में भर सकते हैं। एक साथ कार्य करते हुए पाइप ए और बी एक खाली टंकी को 10 घंटे में भर सकते हैं। उन्होंने 4 घंटे तक एक साथ काम किया, फिर बी ने काम करना बंद कर दिया। तो ये कर सकते हो कि सर ए और बी मिलकर 10 घंटे में भर सकते हैं, उन्होंने एक साथ 4 घंटे तक काम किया, फिर क्या हुआ, बी ने काम करना बंद कर दिया। अब बचा हुआ काम जो ए है, ए ने कार्य अंत तक जारी रखा और टैंक को भरने में कुल 13 घंटे लगे। तो जो बचा हुआ काम है उसको करने में 9 घंटे और लगे होंगे बी को, सॉरी बी ने करना बंद कर दिया ए को, हम्म, क्योंकि 4 घंटे तो पहले कर ही लिया था ना। तो यहाँ से आ रहा है सर सिक्स ए प्लस का सिक्स बी बराबर आपका नाइन ए, तो थ्री ए बराबर आपका सिक्स बी, ए और बी का जो रेशो आ रहा है वो आ रहा है टू रेशो वन, तो टोटल आपका जो काम आ जाएगा वो आ जाएगा 30। वेरी गुड। अब ए द्वारा खाली टैंक को भरने में कितना समय लगेगा, 2 की एफिशिएंसी है 15 घंटे लगेंगे, 2 की एफिशिएंसी है 15 आवर्स लगेंगे, 2 की एफिशिएंसी है 15 आवर्स लगने वाले हैं। सो बेसिकली गजब का क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये लीजिए, करके दिखाइए आप। एक स्विमिंग पूल के 3 टैंकर दे रखे हैं सर, ए बी और सी के माध्यम से 10 घंटे में भरा जाता है। ए बी और सी के माध्यम से स्विमिंग पूल के 3 टैंकरों ए बी सी के माध्यम से 10 घंटे में भरा जाता है। ठीक है, और सी जो है वो बी से दुगना तेज है और बी ए से दुगना तेज है, तो बी को बराबर करना पड़ेगा, तो सी हो जाएगा 4, बी हो जाएगा 2 और ए हो जाएगा 1, और तीनों मिलकर 10 8 80 टोटल वर्क, सॉरी 10 7 70 टोटल वर्क। कैसे, 7 एफिशिएंसी आ गई तीनों की और 10 घंटे में भरते हैं। तो ए द्वारा अकेले भरने में कितना, एक का भाग दे दो, 70 घंटे। कैसा लग रहा है बता दो एक बार, मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा, अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा, क्वालिटी चीज मिल रही है, सब कवर हो जाएगा बेटा, टेंशन नहीं लेनी है। अब अगला जो चैप्टर आएगा वो आएगा टाइम स्पीड डिस्टेंस, देख लो आप। अगला करिए चलिए।
और आप सभी बच्चों को बूस्टर सीरीज जरूर करना है ना, क्योंकि उसमें जो पेपर मैंने बनाए हैं बहुत ही गजब के पेपर बनाए हैं, और मतलब चार पांच तो बना दिए हैं। स्टार्ट करेंगे उसको अपन आराम से, वेनसडे से स्टार्ट कर देंगे, दस ग्यारह से, ठीक है ना। क्या है वेनसडे को एक बार चेक कर लेता हूँ। हम्म, हाँ वेनसडे को दस तारीख है, दस ग्यारह, ग्यारह से कर लेंगे, गुरुवार से कर लेंगे जब भी ठीक है, है ना। अभी लॉन्च कर दूंगा उसको, चिंता मत करो। क्या प्राइसिंग है वो सब बता देंगे, बहुत है ना। ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं बेटा, हाँ ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं भाई। देखो दो पाइप हैं सर, एक साथ काम करते हुए किसी टैंक को, एक टैंक को तीन घंटे में, दूसरे टैंक को चार घंटे में, तीसरी पाइप टंकी को आठ घंटे में खाली करती है। चलो भाई टोटल काम क्या हो गया, चौबीस, एफिशिएंसी आठ, चार अट्ठे बत्त, चार, चार छह की चौबीस और आठ तिया चौबीस माइनस में तीन, खाली करने वाला है ना। जब एक बटे बारह भरी हुई हो तो सभी तीनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी को पूरी तरह भरने में कितना, अब ऑलरेडी भरी हुई है एक बटे बारह, तो खाली कितनी है, तो चौदह में से तीन गया तो ग्यारह यूनिट से भरेगा टैंक, तो चौबीस में से ग्यारह बटे बारह अभी खाली है, यानी कि बाईस यूनिट अभी खाली है और वह ग्यारह की एफिशिएंसी से भरी जाएगी दो आवर में। कैसा लगा बता दो जरा, अच्छा लग रहा है, मजा आ रहा है, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे। नेक्स्ट करिए भाई। पाइप ए किसी भरे हुए टैंक को अट्ठाईस घंटे में खाली कर देता है। पाइप बी उसी खाली टैंक को पैंतीस घंटे में भर सकता है। यदि चालू करने के बाद में वैकल्पिक रूप से टैंक को भरा होने पर अगर पाइप ए और बी को एक के बाद एक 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 घंटे के लिए खोला जाता है, तो अब ये अल्टरनेटिव वाला है, ये भर खाली कर सकती है अट्ठाईस घंटे में और बी भर सकती है पैंतीस घंटे में। तो ये आउटलेट है और ये इनलेट पाइप है। टोटल हम ये देखते हैं, सात तो चाहिए ही चाहिए, चार भी चाहिए और पांच भी चाहिए। तो सर एक सौ चालीस, तो पांच आ गया माइनस में, खाली करेगा यहाँ से, और ये हो गया सर प्लस का चार भरेगा। अभी क्वेश्चन खत्म नहीं हुआ, शुरू हुआ है। अल्टरनेटिवली आते हैं सर, ये क्वेश्चन बढ़िया हो जाते हैं फिर, है ना। देखना इसमें, इसमें ही सबसे ज्यादा मजा आता है अपन को। हाँ।
तो यहाँ हम ये नोटिस कर रहे हैं सर एक सौ एक सौ चालीस यूनिट हमारा है, है ना, भरना है हमें। बोला क्या जा रहा है सर, ए और बी ऐसे ऐसे हो रहा है, चालू करने का वैगन पाइप ए और बी एक के बाद एक आते हैं, पहले ए आता है फिर बी आता है। तो यहाँ हम देखते हैं कि टंकी कितने समय में खाली करने के लिए कितना समय लगेगा। टंकी एक यूनिट खाली हो रही है केवल, कितने में? दो घंटे में। दो घंटे में एक यूनिट टंकी खाली हो रही है। हम्म, पहले ये आता है ना, तो आप ये सोच के चलो भाई कि आपको 135 यूनिट ही टंकी खाली करनी है। हाँ, पहले ये आता है ना, ये आता है तो तुरंत ही निकाल देगा पांच यूनिट और। हाँ, तो अगर पांच यूनिट बचा कर रख लूँ तो, तो 135 पे खेल लो, तो 135 यूनिट को खाली करने में 270 घंटे लग गए। अभी कितना बाकी है? पांच यूनिट और बाकी है, ये आएगा और खत्म कर जाएगा एक घंटे में। तो मेरे अकॉर्डिंग 140 यूनिट को खाली करने में 271 घंटे लगने वाले हैं। अगर आप 280 घंटे आंसर दे रहे हो तो गलत है। मंकी कंसेप्ट, 271 आंसर होगा इसका, 280 नहीं होगा। क्यों? क्योंकि लास्ट में जब वो आ रहा होगा ना, कौन, ये ये एक बार में पांच खाली करेगा, तो वो पांच पहले से बचा कर रखो, आप 135 ही भरो, मतलब 135 यूनिट ही खाली करो पहले। अब जो 140 में से पांच यूनिट होगा वो एक ही घंटे में काम हो जाएगा। फिर आप जोड़ा मत लेकर चलो, वो गड़बड़ हो जाती है फिर फिर जोड़ा मत लेकर चलो भाई, आप बात समझ रहे हो मेरी? फिर वो जोड़ा मत लीजिए वरना गड़बड़ हो जाएगी आपसे। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन एक बार ट्राई मारिए, क्या आंसर आता है देखिए।
और हाँ एक बात और सलाह देता हूँ, एक कभी है ना, ये दोस्तों से मिलकर कभी कोर्स मत ले लेना, समझ रहे हो बात को? अभी अभी जब दो मिनट लेट हुआ ना, मैं बच्चे का कॉल आया, सर मैं बहुत परेशान हुआ हूँ। मैं क्या हो गया भाई बताओ? बोले सर मेरे दोस्त ने मेरे से बैच ले लिया और मेरे को ब्लॉक कर दिया। मैं घेर लो। तो भैया इस तक अपना लो, बढ़िया तरीके से पढ़ाई करो, खुद के तरीके, समझ रहे हो मेरी बात? वरना धोखा मिल जाता है वहां पे भी। दो पाइप हैं सर, ए और बी, एक साथ एक खाली टैंक को आठ घंटे में भर सकते हैं, ठीक है भाई। चलिए, एक साथ दोनों पाइपों को चालू कर देने के दो घंटे बाद पाइप बी को बंद कर दिया जाता है। तो ये क्वेश्चन वैसे ही है एमडीएच की तरह कि ए और बी आठ घंटे में भर सकते हैं खाली टैंक को, दोनों पाइपों ने दो घंटे तक तो भरा, उसके बाद बी को बंद कर दिया, तो ए टोटल ग्यारह घंटे लग रहे हैं, तो नौ घंटे ए अकेला काम करेगा, समझे बात? हाँ, तो यहां हम ये कह सकते हैं सिक्स ए और सिक्स बी बराबर नाइन ए, तो सिक्स बी बराबर आपका हो गया थ्री ए, तो ए और बी बराबर हो गया सर टू अपॉन वन। तो टोटल वर्क बराबर कितना हो गया भाई, आठ तिया चौबीस, क्योंकि दो और एक तीन है, आठ तिया चौबीस है। अब पाइप ए अकेले खाली टैंक को कितने दिन में भर देगा, बारह घंटे में। अगर आपने निकाल लिया हो तो भैया आप एक नंबर और पक्का समझो अपना, भाई एक एक नंबर एक एक मतलब सब कवर हो रहा है, ठीक है। Thank you मिथुन, अच्छे से पढ़ाई करो भाई, नाम रोशन करो, देखो है ना। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन देखिए बेटा, करिए ढंग से क्वेश्चन को पढ़ो और बना लोगे, मुझे भरोसा है आप पर, तुम्हें खुद पर नहीं होगा लेकिन मुझे तुम पर है, कोशिश करो बस। दो पाइप है सर, ए और बी, किसी खाली टंकी को अठारह और सत्ताईस घंटे में भर सकते, भर देते हैं। ए और बी हैं, किसी खाली टंकी को अठारह और सत्ताईस घंटे में भर देते हैं।
सी पूरे भरी हुई टंकी को 45 घंटे में खाली कर देता है। सी पूरी भरी हुई टंकी को 45 घंटे में खाली कर देता है। अब मानो भाई कुछ ऐसा, सर जी देखो नौ चाहिए, दो चाहिए, तीन चाहिए सत्ताईस के लिए और पाँच चाहिए पैंतालीस के लिए। अठारह का भाग देंगे तो ये पंद्रह आ गया, सत्ताईस का भाग देंगे तो ये दस आ गया और पैंतालीस का भाग देंगे तो कितना आ गया, छः आ गया माइनस में। ठीक है, ओके। आ, कोई अन्य पाइप नहीं चल रहा हो, ठीक है। शुरुआत में जब टंकी खाली थी तो पाइप ए और सी को चालू किया गया। टंकी खाली थी तो टंकी भरने लग गई नौ की एफिशिएंसी के साथ में। कुछ घंटे के बाद पाइप ए को बंद कर दिया गया। मान लो कुछ घंटे तक मैंने चलाई, फिर बंद कर दिया पाइप ए को और पाइप बी को चालू कर दिया। अब चार यूनिट से टंकी भरना शुरू हो जाएगी। इस प्रकार टंकी को भरने में कुल पचपन घंटे लगे, तो एक्स एक्स घंटे यहाँ लग गए, तो कुल पचपन माइनस एक्स यहाँ लग जाएंगे और टंकी भर के तैयार हो जाएगी दो सौ सत्तर यूनिट। बस ऐसे करना है सॉल्व। तो नौ एक्स प्लस का दो सौ बीस माइनस का चार एक्स बराबर दो सौ सत्तर, पाँच एक्स बराबर पचास, एक्स बराबर दस। तो पाइप बी को कितने घंटे चलाया गया? तो भाई देखो ऐसी बात है, पाइप बी ये रही, तो पाइप बी को पैंतालीस घंटे चलाया गया। मजा आ गया? कर लो, लाइन बाई लाइन करो क्वेश्चन, है ना, टफ नहीं होता है। एक्स घंटे यहाँ लगा तो पचपन माइनस एक्स वहां काम करेगा जब बी और सी काम कर रहे हैं, और बी तभी आया है तो यही टाइम है बी के काम करने का। तो एक्स की वैल्यू दस निकाली हमने सॉल्व करने के बाद, तो पैंतालीस हो गया। अगला करके दिखाइए। दो प्रवेश पाइपों में से एक की दक्षता दूसरे से दुगनी है, एक की दक्षता जो है वो दूसरे से दुगनी है एक प्रवेश पाइपों में, ठीक है। और दोनों एक निकास के साथ में काम करते हुए अकेले आठ घंटे में टैंक को खाली कर सकते हैं। दोनों एक निकास के साथ काम करते हुए आठ घंटे में टंकी को खाली कर सकते हैं और आठ घंटे में खाली टैंक को भर सकते हैं। कम दक्ष इनलेट पाइप द्वारा खाली को स्वयं भरने में कितने समय का लग जाएगा टाइम? मैं ये बोलना चाहता हूँ भाई, दो प्रवेश पाइपों में से एक तो कम, ठीक है, इनकी एफिशिएंसी दे दी दो प्रवेश पाइपों में से, और एक निकासी पाइप भी है, ऐसा है। तो दो आपके इनलेट पाइप्स हैं और एक आउटलेट पाइप है, आठ घंटे में खाली कर सकते हैं, है ना, आठ घंटे में खाली, ठीक है। और सी सॉरी आठ घंटे में खाली टैंक को भर सकते हैं, और सी जो अकेला है वो आठ घंटे में खाली कर सकता है। टोटल आठ माना, एफिशिएंसी एक मानी, यहाँ एफिशिएंसी माइनस एक हो जाएगी, क्योंकि ये आपकी ओवरऑल तो इनलेट बन रहा है, ओवरऑल तो भर रहा है, और ये आपका खाली कर रहा है। अब अब यहाँ खेल है कंसेप्ट का कि ए को क्या मानूं, बी को क्या मानूं, सी को क्या मानूं, जिससे कि ये क्या आ जाए, जिससे कि ये एक के बराबर आ जाए। अगर ये मैंने माइनस एक माना है, तो माइनस माइनस प्लस, तो यहाँ पर आपको क्या मानना पड़ेगा, आ, दो, और ए और बी की एफिशिएंसी क्या हो जाएगी फिर, वो मेन है, दो और एक, ए प्लस बी अगर आप दो मानेंगे, हाँ तो सी की वैसे भी एक आ रही है ना, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, कोई इशू नहीं है। तो यहाँ हम ये देखते हैं कि ये एक आ रहा है अपना। अब एक आने के लिए यहाँ अगर आप ए और बी को दो और एक मान रहे हैं और यहाँ माइनस एक कर रहे हैं तो एफिशिएंसी दो निकल कर आएगी, है ना। बैठेगा नहीं, बैठेगा तो नहीं भाई। बढ़िया क्वेश्चन है यार, है। तो इसका मतलब क्या है, कम दक्ष इनलेट पाइप द्वारा खाली टैंक को स्वयं भरने के लिए कितने समय, कितने घंटे का समय। तो अब ऐसा दिमाग लगाओ बेटा अब कि ये है ना, ये जो ए और बी की एफिशिएंसी है वो दो आ जाए, क्योंकि दो माइनस एक करेंगे तभी तो एक बनेगा। तो दो माइनस अगर एक करेंगे तो क्या मैं कह सकता हूँ तीन रेशो बराबर दो, एक रेशो बराबर दो बटे तीन। तो इसकी एफिशिएंसी चार बटे तीन और इसकी एफिशिएंसी दो बटे तीन, तो कम दक्ष वाले की एफिशिएंसी आ गई दो बटे तीन। तो कितना टाइम लग जाएगा, आठ दो बटे तीन बारह। और ऐसे क्वेश्चन को बना लीजिए रेलवे का स्टार। आपको समझ में नहीं आया होगा तो हम रिपीट भी करेंगे, लेकिन ये रेलवे का उभरता हुआ क्वेश्चन है। हाँ, उभरता हुआ क्वेश्चन है। सर आठ की जगह चौबीस ले लीजिए। अरे कुछ भी मतलब बेटा, समझने की कोशिश करो, कुछ लेने की जरूरत नहीं है, समझना है बेसिकली, क्वेश्चन में दम है। दोबारा चाहते हैं दोबारा बताता हूँ, चलो।
क्वेश्चन की लैंग्वेज ही ऐसी है, आपको कंफ्यूज कर सकती है। दो तो आपके इनलेट पाइप हैं, प्रवेश पाइप, इनलेट पाइप्स हो गए, है ना, ठीक है। अब उनमें दोनों की क्षमता का बात विषय है कि उनका रेशो दे रखा है टू रेशो वन, तो इनको साइड में पटक दो, रेशो तो पटा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है। अब दोनों निकासी, दोनों एक निकास पाइप के साथ काम करते हैं, जो, जो मतलब निकास पाइप आठ घंटे में टैंक को खाली कर देती है। तो जो आउटलेट पाइप है, है ना, जैसे सी मैंने मान लिया आउटलेट पाइप, वो आठ घंटे में खाली कर देती है, और आठ घंटे में खाली टैंक को भर सकते हैं अगर तीनों मिल जाएं तो। तो आठ मान लिया, यहां से एफिशिएंसी एक आनी चाहिए और यहां से माइनस का एक, क्योंकि खाली करने वाला है ना इसलिए। अब ये माइनस ले रहे हो तो इसको आप A plus B plus C लो, कोई दिक्कत नहीं है। अब ए प्लस बी प्लस का सी बराबर कितना होना चाहिए, एक के बराबर। तो जब सी अगर माइनस एक है तो ए प्लस बी की वैल्यू ओवरऑल कितनी होनी चाहिए, दो। तो बेटा यही तो बात कह रहा हूं कि यहां इनकी एफिशिएंसी दो और एक नहीं है, वो निकालनी पड़ेगी, क्योंकि यहां दो आ रहा है ना, तो तीन रेशो बराबर दो, एक रेशो बराबर दो बटे तीन। तो यहां पहले वाले पाइप की जो है वो चार बटे तीन और दूसरे वाले पाइप की दो बटे तीन, ये दो एफिशिएंसी आ गई। तो हमें जो कम दक्षता वाला है ना पाइप, इनलेट पाइप, वो कितनी देर में, बारह घंटे में। क्वेश्चन में दम है। अगला करेंगे, करो करो करो, खेचो मीटर यार, सीखना है हमें।
रघु को टैंकर, रघु का टैंकर एक जलाशय को चार घंटे में भर सकता है। जलाशय आधा भरने के बाद इसी तरह के तीन और टैंकर खोल दिए जाते हैं। तो बताओ सर, मैं ये कहना चाहता हूँ, रघु का एक टैंकर चार घंटे में भर सकता है, माना मैंने टैंकर की एफिशिएंसी एक है, तो आपकी जो कैपेसिटी हो जाएगी वो चार यूनिट हो जाएगी, समझना बात को, ठीक है। जलाशय आधा भरने के बाद तो दो यूनिट तो उसने भर दिया, दो यूनिट भर दिया उसने, ठीक है। बाकी के दो यूनिट के लिए कौन आ रहा है? बाकी के दो यूनिट के लिए आ, इसी तरह के तीन और टैंकर खोल दिए जाते हैं, तो टोटल एफिशिएंसी हो गई चार, तो कितना लगेगा? हाफ एन आवर, ठीक है, हाफ एन आवर लग गया भाई। टोटल कैपेसिटी चार हो गई ना, तीन और टैंकर। अगर मैं प्रत्येक टैंकर की कैपेसिटी को मानता हूँ, एफिशिएंसी को मानता हूँ एक है, तो चार टैंकर हो गए, तो अब आधे घंटे लगेंगे, ठीक है। और जनरली आपकी एफिशिएंसी एक है तो दो यूनिट के लिए आपके कितने घंटे लग गए? दो घंटे यहाँ लग गए, तो अल्टीमेटली आपका टाइम जो लगने वाला है वो ढाई घंटे लगने वाला है, ढाई घंटे, टू एंड हाफ आवर, क्योंकि उस समय। और ये पाइप के लिए भी काम करता है, कई बार पाइप्स होती है ना, पाइप सेम एफिशिएंसी की पाइप्स डाल दी जाएं, टैंकर डाल दिए जाएं, तो ये दोनों ही कॉन्सेप्ट पर बेस्ड क्वेश्चन बनते हैं इसमें, ठीक है। क्वेश्चन अच्छा है। अगला क्वेश्चन देखिए भाई, करो, पूरा हो जाएगा रिवीजन। बेसिक क्लियर नहीं है बेटा, मैं आपको अभी भी बोलता हूं, और लेट मत करो, किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हो, बस आप अपनी तैयारी को अच्छे बनाओ और कुछ भी नहीं है, सब सही हो जाएगा। पी क्यू आर ऐसे पाइप हैं सर जिनके माध्यम से एक टैंक क्रमशः विलयनों ए बी सी का निर्वहन करता है। यदि पी क्यू आर को अकेले संचालित किया जाए तो तीस, बीस और दस मिनट में भर सकते हैं। तो पी, क्यू और आर, जिससे ए लिक्विड निकल रहा है, बी लिक्विड निकल रहा है और सी लिक्विड निकल रहा है, वो तीस मिनट में, बीस मिनट में और दस मिनट में भर सकते हैं टैंक को। तो साठ माना एफिशिएंसी दो हो गई, ये तीन हो गई और ये आपकी छः हो गई। जब टैंक खाली है तो सभी तीनों पाइप को खोल दिया जाता है, तो तीन मिनट के बाद में टैंक सी का अनुपात क्या होगा? तो मैं ये बोलना चाहता हूं, देखो विलयन सी है जो कि पाइप are से निकलेगा, तो तीन मिनट में कितना निकल जाएगा? अट्ठारह यूनिट। तो अट्ठारह यूनिट निकल गया, वो विलयन किस अनुपात में होगा? तो अट्ठारह बटे साठ। तीन मिनट के बाद विलयन का अनुपात क्या होगा?
तो ऐसा कर सकते हैं वैसे, अठारह बटे सात मत बोलिए, अट्ठारह तो निकाला है आपने, है ना, अट्ठारह तो केवल सी सी निकला है, हाँ बाकी तो वही और भी तो निकले, ये भी तो निकले, छह और तीन नौ और दो ग्यारह, हाँ तो ये हम कह सकते हैं सर तीन मिनट टोटल निकला है तैंतीस। भाई किसी वेसल में टोटल वाला ये निकला है जिसमें सी का पोर्शन ये है, ये पूछा जा रहा है, तो छह बटे ग्यारह आई थिंक आंसर आ जाएगा, ठीक है। हम्म। अमरेंद्र कुमार कह रहा है सर सब क्वेश्चन ऊपर से जा रहा है। अब अमरेंद्र में ये आपकी तारीफ समझूं या आपकी नाकामी? बेटा इन सब चीजों को लिखने से या फिर आप लोगों को ना करने से आपका सिलेक्शन नहीं होने वाला है। किससे होगा? पढ़ने से होगा ना। या तो आप कैपेबल हो कि आप इन क्वेश्चनों के बेसिक्स को जानते हो, जो कि हमने आपको सिखाए हैं, इतना फाउंडेशन तो मैंने आपका क्रिएट किया ही है। अगर आपका नहीं है तो आप पढ़ो। अब उसमें भी अगर आपको शर्म आती है तो फिर आप जानो, आपकी किस्मत जाने कि आप क्या चाहते हो, है ना। सारा खेल ही उस चीज का है। अगला क्वेश्चन देखिए, पाइप और सिस्टम का क्या पूछा गया है। मैं तो हर टाइप कवर कर रहा हूं, हर चीज मैं सिखा रहा हूं। ये देखो अब क्वेश्चन, मेरी तरफ से कमी नहीं रहेगी, चाहे मैं फ्री पढ़ाऊं चाहे पेड पढ़ाऊं, कंटेंट वैसा ही मिलेगा जो आपको एग्जाम निकालने के लिए चाहिए। चलिए अब ये क्वेश्चन एक बार पढ़ लीजिए बेटा। अब आप में से कितने बच्चे इसे कर पाएंगे वो बच्चे ही जानते हैं जिन्होंने ये करा हुआ है या जो जानते हैं कि कैसे करना है। हाँ हिंदी वाला भी है, हिंदी वाला भी है भाई, सब्र रखो ना, कमेंट फटाफट आ जाते हैं तुम्हारे। लेकिन ये क्वेश्चन अच्छा है, मैंने कहीं करवाया है, मेरे को याद आ रहा है, कहीं तो मैंने ही करवाया है क्वेश्चन भी, रेलवे के दृष्टिकोण से ही करवाया शायद, लेकिन ये अच्छा था, दोबारा इसलिए लेकर आए हैं इसको अपन। आपके पूछा गया है ये, वरना रेलवे के लिए मैं सोच भी नहीं सकता इस क्वेश्चन को डालना, बट एग्जामिनर नहीं सोचता कि वो बच्चे कैसे करेंगे। अब आप खुद देख लो। अब हिंदी में ये क्वेश्चन ले लीजिए, आप एक बार पढ़ लीजिए, समय भी ले लीजिए।
आओ भाई, एक पाइप यदि अपनी पूरी क्षमता से कार्य करता है ना, तो एक खाली टंकी को एक घंटे में भर सकता है। हालांकि पहले घंटे के दौरान वह अपनी पूरी क्षमता के एक बटे बारह हिस्से से कार्य करता है, दूसरे घंटे में वह अपनी एक क्षमता के एक बटे नौ हिस्से से, तीसरे घंटे के दौरान एक बटे छः हिस्से से, चौथे घंटे के दौरान एक बटे चार से, पांचवें घंटे के दौरान एक बटे तीन से। खेल खत्म। अब एक दूसरा पाइप आ जाता है, वो भी इसी तरह का प्रदर्शन करता है। यहां तक पहले पाइप की बात हो रही है, यहां से दूसरा पाइप आ रहा है और वो भी इसी तरह का प्रदर्शन करता है, लेकिन यह पूरी क्षमता से कार्य करता है। ये एक बटे बारह बटे बारह पूरी क्षमता से। वह खाली टंकी को दो घंटे में भर सकता है। वो दूसरा वाला पाइप दो घंटे में खाली टंकी को भर देगा। ठीक है, चलिए। और एक पाइप अपनी पूरी क्षमता से कार्य करता है तो टंकी को एक घंटे में भर सकता है, लेकिन वो पूरी क्षमता से कार्य करता नहीं है। ठीक है, अब एक तीसरे पाइप जो स्थिर दर से टंकी से पानी निकालता है के साथ तीनों पाइप एक साथ कार्य करते हैं तो खाली टंकी को पांच घंटे में भर सकते हैं। ये पांच घंटे में भर देंगे तीनों पाइप। यदि कोई अन्य पाइप काम नहीं कर रहा हो तो भरी हुई टंकी को पानी निकालने वाले पाइप द्वारा खाली करने में कितना समय लगेगा या कितने घंटे लगेंगे? आपने प्रश्न पढ़ लिया, क्या ही बच्चों ने सोच लिया कि छोड़ो यार, इसी से करके सिलेक्शन थोड़ी ना होगा, इसको छोड़ देते हैं। चलिए आ जाओ, अब आते हैं पूरा सॉल्यूशन समझते हैं, कंसेप्ट समझते हैं कैसे क्या होता है इसका। आओ बेटा, सभी बच्चे आ जाओ। आप मान लीजिए एक बटे बारह, एक बटे नौ, एक बटे चार, एक बटे छः, एक बटे तीन कटना चाहिए। तो टोटल कैपेसिटी ऑफ टैंक आप मान लो 360 यूनिट मान लिया आपने। सर अपने आप मान लिया कि हाँ आप माना है, ये लेट है, लेट मतलब होता है मानना, कोई भी मान लीजिए जिससे कि ये सबसे कट जाए। वो हमारा कोई काम भी नहीं है इसका, आप ये मत सोचना कि इसका कोई काम है, कोई काम नहीं आएगा। हाँ, बस मानने से क्या होगा, कैलकुलेशन आसान बन पड़ेगी। ठीक है भाई, चलिए क्या बोला जा रहा है कि एक पाइप अपनी क्षमता से कार्य करे तो एक घंटे में पहला पाइप और दूसरा पाइप, ये एक घंटे का टाइम ले रहा है और दूसरा वाला पाइप दो घंटे का टाइम ले रहा है, तो इनकी एफिशिएंसी का रेशो हो जाएगा टू रेशो वन। किसी को कोई प्रॉब्लम तो नहीं है?
उनकी एफिशिएंसी का रेशो टू रेशो वन आ गया, कोई प्रॉब्लम? बोले नहीं है सर जी, कोई टेंशन नहीं है, आप करो काम। अब पहले वाले भाई पाइप क्या कर रहे हैं, पहले वाले पाइप क्या कर रहे हैं, 360 यूनिट को आ, आ, अपनी क्षमता के एक बटे बारह हिस्से से एक घंटे में, तो इतना यूनिट 360 का दूसरे घंटे में नौ एक बटे नौ से, तीसरे घंटे में 360 का एक बटे छः और चौथे घंटे में 360 का एक बटे चार हिस्सा और 360 का एक बटे तीन हिस्सा। तो टोटल अब मैं टंकी की कैपेसिटी देख लेता हूँ कितनी है, बारह तिया छत्तीस, नौ चौके छत्तीस, तो तीस, चालीस, सत्तर, सत्तर और साठ, एक सौ तीस, एक सौ तीस और नब्बे, दो सौ बीस और एक सौ बीस, दो सौ बीस और एक सौ बीस हो गया तीन सौ चालीस। ये लीजिए भाई, तो पहली टंकी ने क्या किया है, 340, पहली वाली पाइप ने 340, ये आपके सामने आ चुका है। ठीक है, अब आप लोग जानते हैं सभी छात्र कि ये आपने समय निकाल लिया भाई, ठीक है। अब ये हम कह सकते हैं दूसरा वाला कितना लेगा, अगर ये 340 है तो आप लोगों को पहले भी बता चुका हूं कि ये दो है, ये एफिशिएंसी आ गई, तो दूसरे वाले की एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी, बटे दो कर दो 170। क्यों आ जाएगी, कहानी बताओ क्यों आ जाएगी भाई 170? क्योंकि सर आप भी तो बता रहे हो कि ये अगर दो यूनिट बराबर 340 है तो एक यूनिट बराबर 170, ये दूसरे वाले पाइप की कहानी है दो अनुपात एक की वजह से। कोई दिक्कत हुई क्या भाई? अच्छा, ये दोनों पाइप अगर सेम टाइम काम कर रहे हैं तो दोनों पाइप मिलकर टंकी को कितना भर देंगे, 510 यूनिट टंकी भर जाएगी। इतनी भर जाएगी, भर जाएगी नहीं भर जाएगी बता दो यार, भर जाएगी नहीं भर जाएगी बताओ। तो आप मुझे बताओ क्या टंकी की कैपेसिटी इतनी मानी थी क्या हमने? नहीं नहीं नहीं, टंकी की कैपेसिटी कितनी है, 360 ही है गुरुजी। तो बेटा ये 150 यूनिट जो एक्स्ट्रा है वो क्या कर रहा है, वो खाली वाले पाइप ने खाली किया होगा, है कि नहीं भाई? जो ये 150 यूनिट एक्स्ट्रा आ रहा है वो कहां से आ रहा है? वो सर वो 360 जो माना था ना, वो उस वजह से 510 भरी है। पहले वाली ने इतनी एफिशिएंसी से, दूसरी वाली ने इतनी एफिशिएंसी से, टोटल हमने करा 510 भर गई है टंकी की कैपेसिटी इतनी, तो ये 150 एक्स्ट्रा निकालना पड़ेगा, तो ये 150 निकालना पड़ेगा, और ये कौन निकालेगा, निकालना, निकालना पड़ेगा, तब जाके टंकी भरेगी। और ये 150 कौन निकालेगा भाई? वही निकालेगा, वही 5 घंटे में खाली टंकी को भर सकता है तीसरा पाइप, वो निकालने वाला पाइप बना दिया हमने, तो उसकी एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी, तीस, तीस यूनिट पर आवर, तीस यूनिट पर आवर। तो अकेला वो अगर पूरे टंकी को भरे तो कितनी देर में भरेगा वही पाइप? 12 घंटे में। अकेला वही अगर पूरी टंकी को भर रहा है तो 12 घंटे में। ये है क्वेश्चन में दम।
भाई मजेदार चीजें हैं, सीखने के ऊपर ही आती हैं। हम तो पूरी कोशिश कर रहे हैं हर चीज सिखाने की, हम नहीं छोड़ेंगे, कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते हम आपके साथ, तो नहीं कर सकते। अभी इसके बाद क्लास है पीरियोडिक टेबल की, हरीश भैया की, ऐसा चैनल जहां पूरी मेहनत कराई जा रही है, फाउंडेशन में पूरा अच्छे से पढ़ाया जा रहा है, ऐसा कोई नहीं करेगा तुम्हारे साथ। दस होगा बेमतलब, दस ला दूं क्या? बेमतलब ही दस होगा, क्यों होगा पूछूं तो वो नहीं पता सर। चलो चलो इस क्वेश्चन को करो। एक टैंक को 24 मिनट में एक साथ दो पाइप ए और बी द्वारा पानी से भरा जा सकता है सर। यदि 8 मिनट बाद ए को बंद कर दिया जाता है तो 24 8 मिनट तक चलती रही मशीन, तब टंकी 28 मिनट में भरती है, बी को बंद कर दिया जाता है 28 मिनट, यानी कि 20 मिनट ए अकेला, तो यहां से आ गया सर सोलह ए, सोलह ए और सोलह बी बराबर बीस ए, तो चार ए बराबर आपका सोलह बी, तो ए और बी की जो एफिशिएंसी आ गई वो आ गई चार अनुपात एक, तो चौबीस पंजे एक सौ बीस टोटल वर्क आ गया। तो अकेला इस टैंक को कितने में भरेगा? चार की एफिशिएंसी से तीस घंटे, तीस मिनट में। चलिए भाई सेशन कैसा लगा ये बता दो अब दिल से। 103 से लेकर आगे चलते हुए इस रास्ते को तय करते हुए आपका 120 तक ये आपका होमवर्क है केवल। कल आपका पाइप और सिस्टम भी खत्म हो जाएगा और परसों से आपका टाइम स्पीड डिस्टेंस शुरू कर देंगे। बढ़िया तरीके से काम चल रहा है, लेकिन इस काम को और भी बढ़िया वही बच्चे बना पाएंगे जो रेगुलर फ्री प्रैक्टिस भी करें भाई, जिनको आता है, जिनका बिल्कुल ही खत्म मामला है, उनके लिए मैं आपको फिर रिकमेंड करूंगा भाई कि भाई फाउंडेशन कवर करो। डीपीपी चल ही रही है अपनी, आप अपनी बैच से जुड़ो, शर्म मत करो यार, शर्म मत करो। क्वालिटी ना मिले तो आप बोलो, सीखने को ना मिले तो आप कहो। जब आपके पास मौका है, आपके पास ऐसे बैचेस हैं जिनसे आप सिलेक्शन ले सकते हो, तो भाई क्यों नहीं लेते हो ये बताओ। पढ़ना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी। कॉन्फिडेंस बाजार में बिकने वाली चीज नहीं है, पढ़कर आएगा कॉन्फिडेंस। आप पढ़ के देखिए एक बार, फाउंडेशन बैच लीजिए, पूरा सिलेबस अच्छे से कवर करिए जो हो गया है। अभी एलसीएम एचसीएफ चल रहा है, आज दूसरा लेक्चर हुआ है, अभी फिर मेंसुरेशन शुरू हो जाएगा। तो आप जितना लेट करोगे जुड़ भी नहीं पाओगे आप। आप जुड़ो ना, आप लाइव क्लास लो, नौ बजे सुबह चलती है, और आप जो रिकॉर्डेड वीडियो वो रात को देखो आराम से आपकी मर्जी से, नोट्स वोट्स सब है। इसी तरह से रेलवे रिकॉर्ड ब्रेकिंग बैच में सारी सब्जेक्ट मिल जाएंगी। बेटा देखो थमना पड़ेगा, आप है ना तितली नहीं बन सकते हो, आ, कभी एक फूल दे कभी दूसरे फूल दे, ऐसे नहीं कर सकते आप।
है ना? आप ढंग से पढ़ाई करो, एक जगह पढ़ो, अच्छा पढ़ो, वही आप जज कर सकते हो। हमारे पास जो बच्चा है ना, देखो इतना ज्यादा नहीं आता है, लेकिन वो बच्चा पढ़ता है जिसको सिलेक्शन लेना होता है। जेन्युइन बच्चा जुड़ता है और जेन्युइन बच्चा ही मेहनत करता है। आपको लिटरली बता रहा हूं कि पंद्रह से बीस हजार बच्चे ही ऐसे होते हैं जो कंपटीशन में होते हैं। फॉर्म चाहे पंद्रह लाख भर जाएं, फॉर्म चाहे दस लाख भर जाएं, लेकिन कंपटीशन केवल बीस पच्चीस हजार बच्चों का है। ये बात आप अभी समझ लीजिए। तो आप लोग समझ लेना कि क्वालिटी कहीं बीट नहीं कर सकते आप। आप कोई भी एग्जाम की तैयारी करो, आप अपने आप को स्ट्रांग करो बस। पेड कोर्स के अंदर जाइए, बैचेस को सेलेक्ट करिए, ज्वाइन पे क्लिक करिए, सबमिट करिए, लिंक आएगा, लिंक पे क्लिक करके कूपन लगा दीजिए, कूपन से ही डिस्काउंट मिलेगा। कूपन लगाओगे डिस्काउंट मिल जाएगा, कूपन लगाओगे डिस्काउंट मिल जाएगा। फायदा आपको उठाना है। ऑफर्स हमारे चल चुके हैं एक अप्रैल वाले, तो आप, आप उसका फायदा उठाइए quick tricks by Sahil sir application से, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इतना ही कहेंगे। और मिलते हैं अब तीन बजे। और अभी, अभी पीरियोडिक टेबल की क्लास है आपकी, हरीश भैया की पीरियोडिक टेबल पढ़ो सर से आप, मजा नहीं आया फिर कहिए आप। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। पढ़ाई करते रहो, लाइक शेयर करते रहो। Bye bye.